Guru शाब्दिक अर्थ तो ठीक है, अंधेरे से रोशनी की ओर ले जाने वाला, रात्रि से सुबह की ओर ले जाने वाला भाव है। Guru जैसा कोई नहीं विकास जी।
जी जी।
आप सोचें, एक बच्चा कुछ भी नहीं जानता, उसको पाठशाला में जाता है, स्कूल में जाता है और साल बाद कुछ, दो साल बाद कुछ, दस साल बाद कुछ, बीस साल बाद कुछ, पच्चीस साल बाद वो बड़ी बड़ी सर्जरी कर रहा होता है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बना रहा होता है, बड़ा बड़ा इंजीनियर बन गया होता है, कभी कभी देश का निर्माता बन गया होता है।
जी जी।
तो कहीं ना कहीं उसकी शुरुआत Guru से हुई, उसकी पहली माँ Guru थी। इसके बारे कहना बहुत कठिन है कि अच्छे Guru की पहचान क्या है,
हम्म हम्म।
क्योंकि Guru इतना विशाल है, इतना विराट है कि उसको शब्दों में बांधा नहीं जा सकता, उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है।
हम्म।
और उसकी लिमिटेशन जो इतना विशाल विराट है उसकी लिमिटेशन की ही नहीं जा सकती।
जी जी।
कभी कोई व्यक्ति बहुत साधारण सा दिखता है, सिंपल सा दिखता है, पर जब उसकी शक्तियों के साथ आपका इंट्रोडक्शन होता है, लगता है यार कितना बड़ा आदमी है।
जी।
कभी कभी आप फ्लाइट में जाते हो, बैठ जहाँ कहीं ट्रेन में जाते हो, कहीं कहीं फंक्शन में जाते हो, आपके साथ कोई बैठा होता है। अभी तो ये साइंस की बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी की मेहरबानी है कि कुछ पता चल जाता है, तो अदरवाइज कोई बैठा रहे तो नहीं पता चल सकता।
जी जी। जी।
तो जो आपके सच्चे Guru हैं, अच्छे Guru हैं, वो आपको स्वयं पहचान लेते हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसी स्थितियों में धोखा भी हो सकता है, पर अगर पॉजिटिव सो, सोचेंगे तो कहीं भी जाएंगे कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा।
जी जी।
और Guru से बनाने से पहले मैं कहूँगा कि आपको हंड्रेड टाइम सोचना चाहिए, टू हंड्रेड टाइम सोचना चाहिए। जब आप Guru के चरणों में समर्पित हो गए तो फिर आपको शंका को छोड़ देना चाहिए।
हम्म।
अगर आपके मन में शंका रहेगी तो आप कुछ पा नहीं पाएंगे बेटा। दर्शकों आपसे भी प्रार्थना करता हूं, Guru ना बनाएं कोई बात नहीं, बनाने से पहले कितनी बार सोचें कोई बात नहीं, पंजाबी में एक कहावत है, पानी पीजिए शान के, guru कीजिए जान के।
अरे वाह। हम्म।
तो जो भी जो भी बात है, guru के चरणों में जाएं, उनके चरणों में सीखें। पर guru को, guru एक बहुत बड़े डॉक्टर की तरह है।
जी जी।
जैसे guru का व्यवहार सबके साथ एक जैसा नहीं हो सकता।
हम्म हम्म।
एक बात आप सोच के चलें, हम जब जाते हैं तो हम कहते हैं guru का व्यवहार सबके साथ एक जैसा हो, नहीं, कभी नहीं हो सकता।
जी। जी जी।
और ऐसे, ऐसी स्थिति है जैसे एक मेडिकल स्टोर है, बहुत बड़ी मेडिसिन है वहाँ पे, तो आपको सर दर्द हो रहा है, तो आप कहते हो इंडिया में तो आप केमिस्ट से दवाई ले लेते हो, जहाँ जाके नहीं ले सकते, प्राइमरी में ले लेते हो, एडविल ले लो, टाइनॉल ले लो, कुछ और ले लो, ज़्यादा हो रहा है तो डॉक्टर की लिखी दवाई से होगा, और डॉक्टर भी आपको जो दवाई चाहिए वही देगा।
जी जी। जी। जी।
तो guru भी पहले आपको समझाएगा। देखें, जैसे मंत्र की बात आ जाती है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन पूछ लिया आपने, मुझे जितना नॉलेज है।
जी। हम्म। जी प्लीज़।
जब तक आप प्योर नहीं होंगे
हम्म।
तब तक आप मंत्र जाप नहीं कर सकते, क्योंकि मंत्र जाप करने से आपकी एनर्जी बढ़ेगी, आपकी शक्तियां बढ़ेंगी।
जी।
अगर बेटा कहीं ना कहीं आप ड्रग लेते हो फॉर एग्जाम्पल, तो मंत्र जाप जैसे जैसे करना चाहोगे वो आपकी क्वालिटी बढ़ने लगेगी।
हम्म।
तो guru पहले आपको क्लियर करेगा कि इसके अंदर कोई डिसक्वालिटी तो नहीं है, जो व्यक्ति प्योर है, फिर आपको मंत्र देगा, फिर साधना देगा।
जी जी।
किसी को बोलेगा तुम नाभि चक्र से ध्यान शुरू करो, किसी को बोलेगा हार्ट चक्रा से करो, किसी को बोलेगा कंठ चक्रा से करो, किसी को बोलेगा ऊंचे स्वर में जाप करो, किसी को बोलेगा नीचे नीचे के स्वर में जाप करो, किसी को बोलेगा जूतों की सेवा करो, किसी को बोलेगा लंगर की सेवा करो, किस, किसी को किसी को बोलेगा हॉस्पिटल में सेवा करो।
जी जी। वो।